हेलो एवरीवन, आज हम Company Law का जो केस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है TELCO, that is Tata Engineering and Locomotive Company Limited versus State of Bihar. इस केस को करने से पहले अगर आपने इससे पहले वाला केस यानी कि State Trading Corporation of India का नहीं देखा है तो आप उससे पहले देखिए, क्योंकि इस केस के साथ ही हमें इस TELCO के केस को रिलेट करके देखना है। सबसे पहले ये TELCO वाला केस अगेन रिलेट करता है सिटीजनशिप एंड कंपनी में। That is यहाँ पे जो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील है वो सिर्फ इसलिए ही लिफ्ट नहीं हो सकती कि आप as per under article 19 of Indian constitution सिर्फ अपने शेयर होल्डर्स टाइप के शेयर होल्डर्स के राइट्स को जानना चाहते हैं। यानी कि इसमें बेसिकली हम इस चीज़ को देखेंगे कि क्या कंपनी फंडामेंटल राइट्स को क्लेम कर सकती है एज अ सिटीज़न बता के कि जब उस सिटीजन्स के बीच में एग्रेशन है तो यहाँ पे इट मीन्स ओवरऑल हमें यही देखना है कि क्या कंपनी खुद को सिटीज़न बना बता सकती है या नहीं बता सकती। जनरली हम जानते हैं कंपनी की एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है पर्सन से। तो इस केस में सबसे पहले क्या होता है कि पिटिशनर यहाँ पे क्या है, एक कंपनी होती है और यहाँ पे जो उस कंपनी के मेजॉरिटी में शेयर होल्डर्स होते हैं वो इंडियन शेयर होल्डर्स होते हैं और यहाँ पे वो कंटेंशन देते हैं कि ये कहीं पर भी नहीं है कि कंपनी एक सिटीज़न नहीं है, बट उसके जो शेयर होल्डर्स हैं वो इंडियंस हैं। अगर कंपनी के शेयर होल्डर्स इंडियंस हैं तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इंडियन सिटीजन्स को फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे जब वो फंडामेंटल राइट्स इंडियन सिटीज़न को प्रोवाइड करता है तो यहाँ पे जो पिटिशनर होता है वो कंटेंशन देता है कि जब सिटीजन सिटीजन्स को प्रोवाइड है तो कंपनी भी एज अ सिटीज़न ट्रीट की जाती है, क्योंकि कंपनी एक लीगल जो है वो पर्सन है। ये मैं पिटिशनर के कंटेंशंस बता रही हूँ, अपनी नहीं। तो यहाँ पे कंपनी को भी इसलिए फंडामेंटल राइट्स मिलने चाहिए और वो क्लेम करता है फंडामेंटल राइट्स, और उसको कौन सा फंडामेंटल राइट वायलेशन हुआ है as per section 19 clause 1 clause G, जो कि ट्रेड फ्रीडम के बारे में बात करता है, तो उसके वायलेशन हुआ है। और यहाँ पे वो कहता है इस बेसिस पे फंडामेंटल राइट के वायलेशन पे उसके और यहाँ पे कंपनी और जो भी सारे यहाँ पे एम्प्लॉयज़ उनके बीच में जो एक कॉर्पोरेट will का कॉर्पोरेट व्हील होती है उसका उसको लिफ्ट कर देना चाहिए, यानी उसको हटा देना चाहिए। तो ये यहाँ पे वो डिमांड करते हैं। तो इस केस में जो जस्टिस होते हैं यहाँ पे इसमें जजमेंट ये आती है कि जो व्हील है corporate wheel of corporation can not be lifted, वो लिफ्ट नहीं हो सकता सिर्फ इसलिए कि आपको अपने शेयर होल्डर्स के शेयर होल्डर्स को जो राइट्स मिले हैं वो एज अ सिटीज़न मिले हैं।
लेकिन कंपनी एक सिटीज़न नहीं है। अगर शेयर होल्डर्स के बीच में कोई भी राइट उनका वॉयलेट होता है, कोई भी फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है, तो वो इस फंडामेंटल राइट के वॉयलेशन के लिए वो खुद शेयर होल्डर जा सकते हैं, एप्लीकेशन, पिटीशन फाइल कर सकते हैं, but company as a citizen petition file नहीं कर सकती। अगर शेयर होल्डर्स का कोई भी राइट वॉयलेट हो रहा है तो वो as a person, as a Indian citizen उनके पास राइट है, बट कंपनी के पास नहीं है। Thank you.